जैहन दोस्तो खेल तो हम रोज ही खेलते हैं दोस्तो कभी अपने साथ तो कभी अपने दोस्तों के साथ लेकिन जो खेल हम मुवाइल और कम्प्यूटर बे खेलते हैं उसके लिए दो चीजे चाहिए होती है CPU और GPU CPU होता है Central Processing Unit जो की कम्प्यूटर का दिमाग होता है और GPU होता है उसकी आखे क्योंकि वो जो है हमें गेम की दुनिया दिखाता है और इसकी फुल फॉर्म भी यही होती है Graphics Processing Unit और यही GPU में जब हम पंके लगा देते हैं टीट सिंग लगा देते हैं और भी 2-3 जीने लगा देते हैं तो यह Graphic Card बन जाता है थोड़ी सी प्रोफेसर गिरी होगी स्टार्टिंग में बट मुझे लगा कि यह डिफरेंस समझाना बहुत ज़्यादा जरूरी है अब बात करें तो मार्केट में तीन कंपनी है मेंली जो यह Graphic Card बनाती है Intel, NVIDIA और AMD Intel ने अभी अभी एंट्री मार्केट में इसी साल और वो जगा बनाने की कोशिश कर रहा है AMD और NVIDIA फुराने के लाड़ी है जिसमें अभी की जनरेशन के हिसाब से NVIDIA को थोड़ा सा में आगे काऊंगा AMD से बटिन की next generation आने वाली है इस साली तो हो सकता है कि इस साल के अन तक यहाँ पर किसी का भी जो है यहाँ पर पलड़ा पारी हो जाए अब बात करते हैं NVIDIA के 3060 Card के बारे में जो की Gigabyte Company ने बनाया है अब इसमें थोड़ी सी समझने वाली बात है होता क्या है GPU जो है वो एक PCB होता है जिसमें आपके ग्राफिक्स को प्रोसेस करने के लिए प्रोसेसर लगे होते हैं तो यह जो GPU होता है वो NVIDIA और AMD बनाते हैं और फिर इस GPU को बना के वो AIB Partners को भेज देते हैं AIB का मतलब होता है Add-in Board जैसे कि इसका नाम ही सजेस्ट कर रहा है यह PCB यानि Printed Circuit Board जो की NVIDIA ने बनाया है उसमें कुछ एड़ करेंगे तो यह उस GPU में पंक्खे, हीट सिंक, कैटसिटर और भी बहुत कुछ एड़ करते हैं जिससे वो क्राफिक कार्ड बन जाता है यह AIB Partners है बड़ी-बड़ी कंपनी जैसे की MSI, Gigabyte, Zotac, Asus और भी बहुत कुछ तो आप लोग जब भी एक कार्ड खरीदते हो तो उसमें आपको NVIDIA की GPU की जो capabilities हैं वो तो मिलेंगी मिलेंगी लेकिन जो सुधार करते हैं यह AIB Partners वो भी add-on होके मिलेंगे अब यह वीडियो आपके लिए काफी हट तक useful हो सकती है अगर आपको ग्राफिक कार्ड लेना है और आपको उसके बारे में कोई भी information नहीं है तो अब बात कर लेते हैं डिफरेंट डिफरेंट मॉडल्स की जो एन्वीडिया AMD और इंटल ने निकाले हैं तो बात करें AMD और इंवीडिया की दोनों की अभी latest generation जो मार्केट में available है वो है AMD की 6000 series और NVIDIA की 3000 series हो सकता है जब आप वीडियो देख रहे हो तब कोई दूसरी generation आ गई हो Intel ने इस साल मार्केट में entry ली है और उन्होंने generation of cards का नाम Intel Arc रखा है तीनों ही companies entry level mid level और high end segment के लिए graphic cards निकालती है जिससे आपका जो budget है उस budget में आपको best performance दे ली जाए अब card कौन से segment में आता है ये MSRP से decide होता है जो की NVIDIA और AMD सेट करते हैं MSRP होता है Manufactured Suggested Retail Price ये इसलिए होता है ताकि जितने भी AIB partners हैं वो इस price के आसपास जो है card के MRP रखे सारी enhancement करने के पाथ बट ये MSRP सिरफ नाम की थी COVID के बाद से chip shortage के कारण और demand जादा होने के कारण cards दो गोने price के भी बिक रहे थे इस MSRP के कारण लेकिन अब जब मैं ये video बना रहा हूँ तब काफी हद तक prices MSRP के करीब आ गई हैं तो दोस्तों अब बात करते हैं NVIDIA और AMD के models के बारे में तो NVIDIA और AMD हर दो साल में नई generations निकालते हैं और 2025 में भी इनकी नई generations NVIDIA 4000 और AMD 7000 series आने वली है तो मैं आप लोगों से request करूँगा कि अगर आपने अभी तक graphic cards नहीं लियें तो थोड़ा wait कर ले नई series का latest generation NVIDIA की 3000 है और AMD की 6000 है Intel अभी market में नया है और बहुत जादा लेट आया है Intel ने दावा किया था कि वो 2021 में card launch करेगा लेकिन cards अभी भी publicly available नहीं है Intel R series के तो इसलिए इस वीडियो में जो हम Intel के cards के बारे में जो है discuss नहीं करेंगे सिरफ NVIDIA और AMD के बारे में discuss करेंगे अब model की बात करी जाए तो NVIDIA के दो series आती है एक GTX series और एक RTX series NVIDIA की GTX series लगबग 10 साल market में चली लेकिन 2018 में RTX card launch करे NVIDIA ने उनकी 2000 series की generation में जिनका model था 2060 2060 Super, 2070 2080, 2080 Ti 2080 Super 2020 में उन्होंने अपनी 3000 series launch करी जो की RTX architecture की second generation है और इस generation RTX आर्किटेक्टेक्चर को NVIDIA ने Empire नाम दिया था अब आप ऐसा मत समझना की सारे card models एक generation के एक साथ launch हो जाते हैं पहले higher cards जो है launch होते हैं जैसे की 3090, 3080, 3070 mid range cards उनके 2-3 महीने बाद launch करे जाते हैं जैसे की 3060 और अभी 2022 में ही budget card निकाला है NVIDIA ने जिसका model नमबर है 3050 GTX और RTX में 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 अर्किटेक्चर का फरक है और performance का फरक है GTX cards 180B gaming भी मुश्किल से चला पाते हैं जबकि RTX card के लिए वो आजाक है बाकि GTX card अभी काफी पुराने हो चुके हैं बट क्योंकि entry level में अच्छी performance दे देते हैं इसलिए आज भी market में वो बात करी जाए AMD की तो AMD और वो पिचले चार साल से जो है इसी आर्किटेक्चर पे जो है graphic cards निकाल रहे अपने 2019 से इससे पहले AMD के GCN architecture Будबेस्ट cards आते थे जो की अच्छे थे, but gaming के लिए sufficient नहीं थे 망 informs the arkadaşlar Limited 7000 series लांच करेगा AMD के graphic cards line-up बड़ी simple सी रहती है 64000 model number से entry level बहुत ही basic card आपको मिलना चालू हो जाता है और फिर 6500, 6500 XT, 6600 जो की Nvidia 3060 के बराबर है लगबग, 6600 XT, 6700, 6800, 6900 और इनकी XT models XT models को आप Nvidia के TI models के साथ compare कर सकते हो और यह जो models होते हैं इनके base variants से थोड़ी सी ज्यादा performance देते हैं और इनका price भी ज्यादा ही होता है अब उमीद करता हूँ आप सब को इनके models और lineups और recent history clear हो गई होगी तो अब बात करते हैं दोनों companies कौन कौन से softwares provide करती है यह एक काफी लंबा topic है और मतलब यह जो है मतलब next video में जो है हम लोग discuss करेंगी कि यह video already काफी लंबा हो चुका है अब आप हृू